सर हिंदू अल्प संख्यकों पर पड़ रहा है बांगलदेश से आ रही रिपोर्ट्स के मुताबिक हिंदू बहुल इलाकों से लगातार हत्या आग जनी और लूट पार्ट की खबरे आ रही है इंसा के बीच हिंदू मंदिरों को भी निशाना बनाया जा रहा है बांगलदेश में तख्ता पलट के बाद जारी हिंद्सा का सबसे ज़्यादा असर हिंदू अल्प संख्यकों पर हु रहा है पूरे बांगलदेश से हिंदू पर हमले और उनकी संपत्यों में आग जनी की खबरे आ रही है हिंदू के घरों और मंदिरों को चुन चुन कर उन पर हमला किया जा रहा है अमार भाई के खुष्ती थीलो मने इरा को थाए अमार मा बाइरे छिलो मास जो निरुपाई होया दाराये देख्थे रहे घरे फैन बोलें खाबार जलें जोग बोलें एक्टा ग्लास बोलें कि चुराखे नाई पीता ये भाईया वह लाई से बाबा जते टुकु पार्ष्ते छभीतुशे बाबारे मार्से बाबार गाया हाथ दीशे अमार छोटो काका तो पलाई अमार छोटो काके उना कुष्तीशे अमारा कोता निरुपाय आज के इस आत्रोदेर कारोने अमारा एकट की देश चेरे निजर जएगा जोमी छेरे की अमारा हिंडिया पलाई जब इटा मोने कुटते शबाई क्यानो इंडिया जबो आमना शादीन देशे बास कोरी ना वर्ड हिंदू फेडरेशन के बांगलादेश चेप्टर की रिपोर्ट के मुतामिक बांगलादेश के 49 जिलों में हिंदूों को बनाया गया निशाना घरों से लेकर मंदिरों तक में तोड़ फोड आगजनी और लूट हिंदू नेताओं की हत्या की गई है और उनके घरों को जलाया गया है राजनीत इसे जुड़े हिंदू नेताओं को खासतोर पर निशाना बनाया जा रहा है हिंदू महिलाओं को अगवा करने की भी खबरें सामने आ रही है बांगलादेश में मौझूद हिंदू के हालाद पर भारत में भी चिंता जाहिर की जा रही है धर्म गुरूओं के साथ साथ विश्व हिंदू परिशत और आरसेश जैसी सस्थाएं भी बांगलादेश में हिंदू पर हो रहे अत्याचार का विरोध कर रही है साथ ही सरकार से मांग भी कर रही हैं कि बंगलादेश में हिंदू की सुरक्षा का प्रबंध किया जाए पंगला देश में दस प्रत्सित के लगवग हमारे हिंदू बंदू भी रहते हैं उनकी भी सुरक्षा आवस्यक है इसलिए वहां की सेना से इस समय जिनके हाथ में सकता है उन लोगों से हमी अनुरोध करना चाहते हैं कि हमारी हिंदू जंता को कोई परिशानी नहीं होनी चाहिए और उनके योग इक्षयम का भी निरंत्र ध्यान रखा जाना चाहिए पंगला देश में सबसे ज्यादा अलपसंक्यक हिंदू ही हैं इसके बाद बौध और इसाई आते हैं तक्ता पलट के बीच जारी हिंसा के बीच बंगलादेश में रहने वाले भारतिये अब सदेश लोटने लगे हैं शेख हसीना के देश छोड़ने के बाद बांगलादेश में हिंदों के साथ हो रही हिंसा का असर इनके चेहरे पर साफ पढ़ा जा सकता है बांगलादेश में तक्ता पलट की साजिश में ISI का नाम भी सामने आ रहा है ऐसे में माना जा सकता है कि बांगलादेश में हिंदूओं पर हो रहे हमले सुनियोजित और एक सोची समझी साजिश का हिस्सा हो सकता है बांगलादेश में अब अंतरिम सरकार का गढ़न होनी जा रहा है ऐसे में हिंदों की सुरक्षा एक ऐसा मुद्दा है जिसका असर आने वाले समय में भारत बांगलादेश के संबंदों पर भी दिखाई देगा बांगलादेश में तक्ता पलट का जो मुखे आर्किटेक्ट इस्लामिक चात्र शिविर है जो जमाते इस्लामिकी चात्र यूनिट है सूत्रों के मताबिक पिछले दो सालों में बड़ी तादात में इस्लामिक चात्र शिविर से जुड़े चात्रों ने अलगला यूनिवर्सिटीज में एडमिशन लिया और यही से शुरू हुआ चात्रों को भड़काने का नतीजा यह हुआ कि आरक्षन के मुद्दे पर जो लोग पिछले दो महिनों में सडकों पर उत्रे वो यूनिवर्सिटी के चात्री थे इस संगठन की पाकिस्तानी खुफिय अजंसी आएसाई से बहुत ही गहरे तालुकात है साजेश का किरदार नमबर दो बांगलादेश का संगठन जमात इसलामी पाकिस्तान की खुफिय अजंसी इसे मोहरे के तौर पर इस्तिमाल करती है बांगलादेश के संगठन जमात इसलामी को ये संगठन अभी फुल ऑन एक्टिव है बांगलादेश से शेख हसीना की सरकार को उखाड फेकने में सबसे बड़ा रोल जमात इसलामी के चात्र संगठन इसलामी क चात्र शेविर नहीं निभाया है आरक्षन के खिलाब पिछले दो महिनों से सडकों पर धरना प्रदर्शन कर रहे चात्र इसलामी क चात्र संगठन के ही हैं कि दावा किया जा रहा है कि पिछले दो सालों से बांगलादेश के अलग-अलग विश्ववी द्यालों में इस्लामिक छात्र श्रिबिर के कई कैडर भरती हुए हैं यहीं से विश्ववी द्याले के छात्रों को भढ़काने का काम शुरू किया गया वैसे तो बांगलादेश के जादतर युनिवरस्टी और कॉलेजु में इसलामिक छात्र शिबर का दबदबा है लेकिन धाका युनिवरस्टी, चटगाव युनिवरस्टी, जांगीर युनिवरस्टी, इसके लावा सिलहट युनिवरस्टी और राजशाही युनिवरस्टी जमाते इसलामी का गड़ माना जाता है यहां आपको जमाते इसलामी की डीटेल जरूर देखनी चाहिए क्योंकि बंगलदेश में बगावत की आग भड़काने में इस संगठन की जिम्मधारी बहुत बड़ी है मुस्लिम ब्रदहुड की नेता सैयद अबुलाला मौदूदी ने जमाते इसलामी की स्थापना की थी इसके लावा इसलामी विजय दुनिया को इसलाम के जंडे के नीचे लाना इसका मकसद है शेख हसीना सरकार ने जमाते इसलामी और इसके संगठन के साथ मिलकर ये काम करता है और बंगलादेश की आजादी के वक्त जमाते इसलामी ने पाकिस्तान का साथ दिया था यही वज़ा है कि बंगलादेश की आजादी के बाद शेख मुझीबुर रह्मान ने जमाते इसलामी को बैन कर दिया था लेकिन ताना शाह जियाओर रह्मान ने जमात इसलामी से बान हटा दिया साजिश का किरदार नमबर तीन पाकिस्तान की खुफिया एजेंसी आई एसाई छात राजनिती के अलावा जमात इसलामी संगठन मदर्सों की गतिविधी में भी सक्रिय है माल्दीव की तर्ज पर बंगलादेश में भी इंडिया आउट अवियान शुरू किया